तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारी यूट्यूब चैनल पर। और आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कैसे आप अपने एक Mobile Phone से Blogger पर blogging शुरुआत कर सकते हो, कैसे अकाउंट बना सकते हो, कैसे पोस्ट डाल सकते हो। सारी कंप्लीटली इंफॉर्मेशन हम एक Mobile Phone से देखने वाले हैं, जिससे कि अगर आप भी एक Mobile Phone से एक blog शुरुआत करना चाहते हो और उससे ऑनलाइन पैसे कमाना चाहते हो तो कम्प्लीटली प्रोसेस आपको समझ में आ जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। सबसे पहले आपको गूगल पर टाइप करना है Blogger डॉट कॉम। इस तरीके से Blogger अगर आप टाइप करते हो तो इस तरीके से आपको फर्स्ट वाली साइट मिल जाएगी Blogger डॉट कॉम। इस पर आपको क्लिक करना है। सबसे पहले इस वीडियो में हम बात करेंगे कि कैसे Blogger पर अकाउंट बनाया जाता है, कैसे आपको ऐसे कस्टम यूआरएल नहीं तो जो भी डोमेन यूआरएल है आपकी वो कैसे आपको क्रिएट करनी है और कैसे आपको पोस्ट लिखनी है। तो इतनी प्रोसेस हम इस वीडियो में देखने वाले हैं, बाकी प्रोसेस हम नेक्स्ट वीडियो में देखने वाले हैं। तो चलिए सबसे पहले Blogger पर किस तरीके से अकाउंट बनाते हैं देख लेते हैं। सबसे पहले से साइन इन का ऑप्शन है और साथ ही क्रिएट योर blog का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे उसके बाद डायरेक्टली इस तरीके से आपके पास आ जाएगा। जिस भी ईमेल से आप अकाउंट बनाना चाहते हो सिंपल वो ईमेल आईडी आपका पास सिलेक्ट कर लेना है। तो सिंपल मैं एक ईमेल आईडी ऐसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ से आपको ईमेल का पासवर्ड वेरीफाई करना पड़ेगा, तो पासवर्ड आपको जल्दी से डाल देना है। पासवर्ड डालकर आपको नेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, आप नेक्स्ट इस पर क्लिक करोगे उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। यहाँ से नॉट नो का ऑप्शन है, चाहो तो आप यहाँ से यस भी कर सकते हो, अदरवाइज इसे एड्रेस भी ऐड कर सकते हो। यहाँ पर देख सकते हो Blogger पर आपका अकाउंट बनकर रेडी हो चुका है, आप लॉगिन यहाँ से हो चुके हैं। और सबसे पहले यहाँ से एक नोटिस दिख जाएगी, चाहो तो आप इसे हटा सकते हो यहाँ से क्लिक कर कर। उसके बाद यहाँ से टाइटल डालने का ऑप्शन है, यहाँ से आप अपनी वेबसाइट यानी कि आपका blog का क्या नाम रखना चाहते हो वो टाइटल आपको यहाँ पर दे देना है। कोई भी टाइटल आप ऐसे रख सकते हो। जैसे कि यहाँ से मैं हेल्थ एंड फिटनेस डालना चाहता हूँ तो यहाँ से मैं हेल्थ एंड फिटनेस टाइप करूँगा। यहाँ से इस तरीके से आप जो भी टाइटल देना चाहते हो वो टाइटल आप ऐसे दे सकते हो। जैसे कि दिखाने के लिए मैंने हेल्थ एंड फिटनेस ऐसे डाल दिया। इस पर मैं अपना blog बनाना चाहता हूँ। उसके बाद ऐसे नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप नेक्स्ट इस पर क्लिक करोगे उसके बाद इस तरीके से एड्रेस आ जाएगा, यानी कि आपका blog का यूआरएल। यहाँ से यूआरएल डालते समय आपको ये बात ध्यान में रखनी है कि आपका यूआरएल थोड़ा सा अच्छा एंड एट्रैक्टिव होना चाहिए, जिससे कि थोड़ा सा प्रोफेशनल लगता है। तो सिंपल सबसे पहले blog एड्रेस आपको डालना पड़ेगा, यानी कि आपका blog का यूआरएल किस तरीके से होगा वो आपको पर नाम देना पड़ेगा। तो कोई भी नाम आप ऐसे डाल सकते हो। दिखाने के लिए मैंने एक नाम डाल दिया, तो यहाँ से देख सकते हो ये जो blog एड्रेस ऑलरेडी किसी ने लिया हुआ है तो हम इसे फिर से नहीं ले सकते। तो यहाँ से फिर से हम आगे कुछ और टाइप करेंगे, जैसे कि हमने टाइप कर लिया तो ये भी किसी ने ले लिया है। तो और एक मैं आपको दिखाने के लिए ऐसे थोड़ा सा चेंजेस कर कर इसमें हमारा नाम इतना चेंजेस कर लिया है। उसके बाद ऐसे देख सकते हो this blog address is available, हम ये डोमेन ले सकते हैं। लेकिन यहाँ से देख सकते हो आगे लिखा आ रहा है dot blog post dot com इस तरीके से। अगर आप ऐसे ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम इस तरीके से जो सब डोमेन है इसे अगर हटाकर आप कस्टम डोमेन बाय करना चाहते हो और उसे लिंक करना चाहते हो तो आप डायरेक्टली यहाँ से वो भी कर सकते हो। आगे जाकर वो भी हम देखने वाले हैं। आप अगर फ्री में जाना चाहते हो, कुछ भी इन्वेस्टमेंट नहीं करना चाहते, कुछ भी पैसा खरीद खर्च नहीं करना चाहते हो तो आप ऐसे ही रहने दे सकते हो। अदरवाइज ऐसे कोई भी कस्टम डोमेन बाय कर कर आप अपने फ्री वाले Blogger पर यूज़ कर सकते हो। वो भी प्रोसेस आगे आपको वीडियो में समझ में आ जाएगी। ऐसे नेक्स्ट का ऑप्शन है, आप नेक्स्ट इस पर क्लिक करोगे उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। डिस्प्ले नेम आप जो भी देना चाहते हो डिस्प्ले नेम आप ऐसे दे सकते हो।
सो नेम हमने डाल दिया, उसके बाद फिनिश का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद इस तरीके से थोड़ा सा प्रोसेसिंग लेगा और हमारा blog ऐसे बनकर रेडी हो चुका है, अकाउंट बनकर रेडी हो चुका है और साथ ही इस तरीके से सारी कंप्लीट प्रोसेस हो चुकी है। यहाँ से आपको इस तरीके से डैशबोर्ड देखने के लिए मिल जाता है। बाकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर नोटिस में दिख जाएगी, आप ऐसे इस नोटिस को हटा भी सकते हो। तो यहाँ से देख सकते हो इस तरीके से आपको सारे के सारे पोस्ट यहाँ पर होम पेज पर दिख जाएंगे। ऐसे पोस्ट क्रिएट करने के लिए ऐसे प्लस का आइकॉन है, आप ऐसे इस पर क्लिक करोगे और न्यू पोस्ट क्रिएट करोगे। साथ ही ऐसे थ्री डॉट का ऑप्शन है, अगर आप इस पर क्लिक करते हो तो आपके सारे के सारे blog की सेटिंग आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाती है। चाहो तो दूसरी भी आप ऐसे इसी तरीके से वेबसाइट blog क्रिएट कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री में। उसे अगर आपको क्रिएट करना है तो आपको इस पर क्लिक करना है। उसके बाद ऐसे ऐड blog का ऑप्शन है, ऐसे न्यू blog इस पर क्लिक करना है। देन आप इसी तरीके से प्रोसेस कर कर दूसरा भी blog ऐसे क्रिएट कर सकते हो। मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप एक दो blog पर काम कर सकते हो, लेकिन आपको ज़्यादा blog ऐसे इस तरीके से क्रिएट नहीं करने, जिससे कि अगर आप एक blog पर काम करते हो तो डेली एक दो पोस्ट डालते हो, तो अगर आप ऐसे चार पांच blog क्रिएट करते हो तो आपको टाइम नहीं मिलेगा उन पर पोस्ट डालने के लिए। सबसे पहले न्यू यूज़र हो तो आपको एक या दो blog क्रिएट करनी है, उन पर डेली एक एक पोस्ट डालते जाना है। तो चलिए इस तरीके से हमारा blog ऐसे क्रिएट हो चुका है। बाकी की सेटिंग भी मैं आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले ऐसे थ्री डॉट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे, उसके बाद इस तरीके से ऑप्शन आपके पर नजर आ जाएंगे। ऐसे स्टेट का ऑप्शन है, यहाँ पर आपके blog पर जितने भी व्यूज़ आते हैं सारे के सारे देखने के लिए मिल जाएंगे। बाकी के कमेंट्स आपको जितने भी कमेंट्स आते हैं वो दिख जाएंगे। एडसेंस से मोनेटाइज कर कर पैसे कमाना चाहते हो तो यहाँ से अर्निंग का ऑप्शन आ जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ से सबसे पहले थोड़े सा आपके बीस प्लस पोस्ट होने के बाद आप गूगल एडसेंस के लिए अप्लाई कर सकते हो। देन एडसेंस से कनेक्ट कर कर आप ऐसे पैसे कमा सकते हो। उसके लिए सबसे पहले आपको पोस्ट डालने पड़ेंगे। तो बाकी के दूसरे ऑप्शन ऐसे देख सकते हो, ऐसे लेआउट का ऑप्शन है। अगर आपका blog देखना है सबसे पहले आपको व्यू blog का ऑप्शन है, आप ऐसे से इस पर क्लिक करोगे तो आपका blog इस तरीके से दिख जाएगा। सिंपल डिजाइन है, इस तरीके से देख सकते हो। आपकी थीम ऐसे इस तरीके से सिंपल है। अगर आप इसे डिज़ाइन करना चाहते हो तो वो थीम भी आप ऐसे डिज़ाइन कर सकते हो। यहाँ से आपको थीम का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करोगे Blogger के बहुत सारी फ्री वाली थीम इस तरीके से मिल जाएगी। जो भी थीम आपको चाहिए उसे सिंपल आपको ऐसे सिलेक्ट करना है। जैसे कि मुझे अपनी blog की theme change कर कर इसे इसे सिलेक्ट करना है तो मैं इसे सिलेक्ट करूँगा। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। अप्लाई का ऑप्शन है, आप अप्लाई इस पर क्लिक करोगे, उसके बाद ऐसे थीम अप्लाई हो जाएगी। एक बार हम अपना blog रिफ्रेश करके देख लेते हैं। यहाँ से देख सकते हो इस तरीके से हमारी थीम थी। एक बार हम रिफ्रेश करते हैं तो इस तरीके से हमारी थीम हो चुकी है। तो इस तरीके से आप काम कर सकते हो। बाकी इंफॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिल जाती है, जिससे कि मैं आपको वो भी बता देता हूँ। अगर आप कोई भी कस्टम थीम यहाँ से अपलोड करना चाहते हो तो यहाँ से आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाता है, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो आपको रिस्टोर और बैकअप का ऑप्शन है। ऐसे रिस्टोर का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे देन थीम अपलोड कर कर यहाँ से कोई भी थीम आप ऐसे अपलोड कर सकते हो। जैसे कि मेरे पास एक फ्री वाली थीम है जो कि मैंने बाय कर कर रखी थी, तो मैं इसे अपलोड करना चाहूँगा। तो यहाँ से अपलोड का ऑप्शन है, मैं इसे सिलेक्ट करूँगा सबसे पहले थीम। तो यहाँ से हम थीम सिलेक्ट करते हैं तो यहाँ से देख सकते हो थीम मैंने सिलेक्ट कर ली। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो सक्सेसफुली ऐसे अपलोड होना शुरू हो चुका है और हमारी थीम ऐसे सक्सेसफुली ऐसे रिस्टोर हो चुकी है। तो फिर से एक बार हम अपना यहाँ से पेज रिफ्रेश करके दिखा देते हैं, जैसे कि स्क्रीन पर देख सकते हो। यहाँ से इस तरीके से हमारी थीम हो चुकी है। हमारा blog ऐसे देख सकते हो healthy dot blog post dot com इस तरीके से इस तरीके से दिखने में हो चुका है। एक प्रीमियम थीम है, अगर आपको चाहिए फ्री में तो आप मुझे INSTAGRAM पर मैसेज कर सकते हो, बिल्कुल फ्री में मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा।
तो अभी फिलहाल हमने एक भी पोस्ट नहीं डाली है यहाँ पर, इसलिए एक भी पोस्ट नहीं दिखाई दे रहा है। लेकिन हम जैसे ही कोई भी पोस्ट डालते हैं तो पोस्ट डालने के बाद किस तरीके से दिखाई देगा वो भी दिखा देता हूँ। उसके लिए सबसे पहले Blogger पर आना है। Blogger पर आने के बाद ऐसे सबसे पहले पोस्ट क्रिएट करना है। पोस्ट क्रिएट करने के लिए आप ऐसे पोस्ट पर जाओगे, पोस्ट इस पर क्लिक कर कर आप ऐसे ऐड का ऑप्शन है आ जाता है, आप इस पर क्लिक करोगे। जैसे ऐड इस पर क्लिक करोगे तो ऐड न्यू पोस्ट ऐसे क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। सबसे पहले पोस्ट का टाइटल आपको दे देना है, जैसे कि न्यू जिम्स टिप, इस तरीके से मैं कुछ डाल देता हूँ। सो हमारे यहाँ से एक टाइटल हो चुका है। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो जो भी पोस्ट आप लिखना चाहते हो इस तरीके से आप लिखना शुरू कर दे सकते हो। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो इस तरीके से पोस्ट आपको क्रिएट करना शुरू कर देना है। सो, थोड़ा सा टाइम बचाने के लिए हम डायरेक्टली ऐसे कॉपी पेस्ट करेंगे। यहाँ से हम सिलेक्ट ऑल कर कर हमने जो भी कॉपी किया है वो पेस्ट करेंगे। तो इस तरीके से हमने थोड़ा सा टाइप किया है इस तरीके से। हम यहाँ से कुछ भी यहाँ से हेडिंग हेडिंग टू दे सकते हो। जैसे कि हमें यहाँ से हेडिंग इसे हेडिंग वन देना है तो हम यहाँ से इसे सिलेक्ट करेंगे। जितना भी आपको सिलेक्ट करना है वो सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से इस तरीके से सेटिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे, बाकी के ऑप्शन भी आपके पास नजर आ जाएंगे। सिंपल आपको जो भी अच्छा लगता है हेडिंग हेडिंग टू इस तरीके से बहुत सारे ऑप्शन है, आपको सबसे पहले देख लेना है कि इसमें क्या ऑप्शन है। उसके बाद ऐसे सिंपल सिलेक्ट कर कर आप ऐसे हेडिंग हेडिंग टू इस तरीके से दे सकते हो। चाहो तो आप अगर आपको यहाँ पर यहाँ पर कुछ भी लिंक ऐड करनी है तो आपको सिंपल ऐसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद ऐसे लिंक का ऑप्शन आपको यहाँ पर मिल जाता है, ऐसे लिंक इस पर क्लिक करना है। उसके बाद आप जो, जो भी लिंक ऐसे ऐड करना चाहते हो, जैसे कि मैं एक लिंक ऐसे कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करने के बाद ऐसे सिंपल वो लिंक आपको यहाँ पर इस तरीके से पेस्ट कर लेनी है। उसके बाद ऐसे आप ऐसे न्यू टैब पर ओपन करना चाहते हो, नहीं तो वही टैब पर ओपन करना चाहते हो तो आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे। अगर आपको वही टैब पर ओपन करना है तो आपको सिंपल इसे हटा देना है, then ऐसे अप्लाई का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे लिंक भी ऐड हो जाएगी। अगर आप कोई भी बंदा इस पर क्लिक करता है तो रिडायरेक्ट किया जाएगा जो भी हमने लिंक ऐसे पेस्ट की है उस पर। तो इस तरीके से आपको पोस्ट क्रिएट करना है। पोस्ट क्रिएट करना बहुत ही सिंपल है। यहाँ पर हेडिंग देना है, देन पोस्ट क्रिएट करना शुरू कर देना है। उसके बाद ऐसे पोस्ट क्रिएट होने के बाद आपको यहाँ पर सबसे पहले ऐसे सेटिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे परमा लिंक का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे और जो भी परमा लिंक्स आप रखना चाहते हो आप ऐसे कस्टम भी कर सकते हो। यहाँ से आप टाइप करोगे वही परमा लिंक ऐसे क्रिएट हो जाएगी। जैसे कि पोस्ट जिस भी टॉपिक से रिलेटेड आपने क्रिएट किए उसे आपको यहाँ पर परमा लिंक बना लेना है, नहीं तो बाय डिफॉल्ट एक ऑटोमेटिकली परमा लिंक ले लेता है इस तरीके से, जो कि बहुत ही अच्छी और अट्रैक्टिव होती है और seo फ्रेंडली होती है। चाहो तो चेंज कर सकते हो, अदरवाइज वैसे ही रहने दे सकते हो। उसके बाद पोस्ट क्रिएट करने के बाद आपको अगर आपको कोई भी इमेज ऐड करनी है तो इमेज ऐड करने के लिए ऐसे इमेज का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। देन ऐसे अपलोड फॉर कंप्यूटर का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। जहाँ पर भी सबसे पहले इमेज अपलोड करनी है वहाँ से आपको यहाँ पर क्लिक करना है। जैसे कि हमें यहाँ से इमेज लगानी है तो हम इस पर क्लिक करेंगे। ऐसे इमेज वीडियो का ऑप्शन है, जो भी आप ऐसे ऐड करना चाहते हो आपका पास सिंपल सिलेक्ट करना है। तो हम इमेज ऐड करना चाहते हो तो इमेज सिलेक्ट करेंगे, अपलोड फ्रॉम कंप्यूटर का ऑप्शन है, हम इसे सिलेक्ट करेंगे, चूज फाइल का ऑप्शन है, चूज फाइल इस पर क्लिक कर कर ऐसे अलाउ परमिशन देकर ऐसे गैलरी में से इमेज सिलेक्ट कर लेंगे।
सिर्फ दिखाने के लिए मैं यहाँ से एक इमेज सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि एक ई एम आई कार्ड की इमेज मैंने ऐसे सिलेक्ट कर ली है। उसके बाद ऐसे इस तरीके से सिलेक्ट का ऑप्शन है, आप इस पर सिलेक्ट करेंगे उसके बाद ऑटोमेटिकली इमेज आ जाएगी। ऐसे चाहो तो इसे छोटा बड़ा इस तरीके से आप कर सकते हो, जो भी आपको अच्छी लगती है उस तरीके से आप ऐसे इमेज कर सकते हो। इसी तरीके से आपको काम करते जाना है। पोस्ट क्रिएट करने के बाद आपको ऐसे पब्लिश का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे कंफर्म का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद आपकी पोस्ट ऐसे पब्लिश हो जाएगी। इसी तरीके से आपको डेली पोस्ट डालते जाना है। उसके बाद post automatically Google search console में आना शुरू हो जाएगा। उसके लिए सबसे पहले Google sarch console का अकाउंट बनाना आपको यहाँ पर बनाना पड़ेगा। तो Google sarch console का अकाउंट कैसे बनाते हैं वो भी मैं आपको बता देता हूँ। जैसे कि आपको Google sarch console का अकाउंट बनाने के लिए ऐसे थ्री डॉट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे देख सकते हो सेटिंग का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद इस तरीके से थोड़ा सा नीचे आना है, आपको डायरेक्टली ऐसे sarch console का अकाउंट बनाने के लिए ऑप्शन मिल जाता है, थोड़ा सा नीचे आना है। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो आपको ऐसे Google sarch console का ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ऑटोमेटिकली अगर आपको ऐसे Google sarch console पर रिडायरेक्ट करना है तो भी आप इसी ऑप्शन पर क्लिक कर सकते हो। एक बात आपको बता देता हूँ, जब तक आप Google sarch console का अकाउंट नहीं बनाते आपके पोस्ट पर व्यूज़ नहीं आएंगे, ऑर्गेनिक सर्च पर आपकी पोस्ट शो नहीं होगी और गूगल से कहीं से भी आपके पोस्ट पर व्यूज़ नहीं आएंगे। और मोनेटाइज के लिए अगर आप अप्लाई करते हो और Google sarch console पर आप अपने blog को सबमिट नहीं किए तो आपको अप्रूवल नहीं मिलेगा। उसके लिए Google sarch console का अकाउंट बनाकर आपको सबसे पहले यहाँ से अप्रूवल लेना पड़ेगा। सो आप ऐसे देख सकते हो ऑलरेडी मेरी एक दूसरी वेबसाइट है जो कि ऐसे Google sarch console से लिंक है, तो ऑटोमेटिकली उसका एनालिटिक्स डेटा आपको दिखाई दे रहा है। ऐसे देख सकते हो कितना सारा ट्रॉफिक ऐसे आ रहा है, सिर्फ एक मंथ की एक पुरानी वेबसाइट है उसके बावजूद अच्छा खासा ट्रॉफिक ऐसे आना शुरू हो चुका है। Google sarch console का अकाउंट बनाना बहुत ही सिंपल है, ईमेल आईडी सिलेक्ट करना है, देन अकाउंट बनकर रेडी हो जाएगा। उसके बाद ऐसे property add करने का ऑप्शन है, तो इस तरीके से आपके पास आ जाएगा। सिंपल ऐसे आपको यूआरएल डाल देनी है, ऐसे देख सकते हो यूआरएल का ऑप्शन है, ऐसे आप अपनी blog की यूआरएल डालोगे। उसके बाद ऐसे कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप कंटिन्यू इस पर क्लिक करोगे। यूआरएल डालते समय इस तरीके से यूआरएल आपको क्रिएट कर लेनी है। ऐसे आगे का जितना भी है यहाँ पर आपको डब्ल्यू डब्ल्यू लगा देना है। उसके बाद आपका डोमेन, जैसे कि मैं आपको दिखाने के लिए हमारी वेबसाइट का डोमेन दिखा देता हूँ। जैसे कि हम यहाँ से जाएंगे, होम पेज की यूआरएल ऐसे कॉपी करेंगे, कॉपी करने के बाद ऐसे आएंगे फिर से बाद और यहाँ से Google sarch console पर ओपन करेंगे। उसके बाद यूआरएल पेस्ट करेंगे तो आगे का सारा का सारा आपको हटा देना है। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हो इस तरीके से है, तो हमें यहाँ से डब्ल्यू डब्ल्यू इस तरीके से लगा देना है। यहाँ से स्क्रीन पर देख सकते हो पहले जैसा था यहाँ से आपको एग्जाम्पल दिया गया है उसी तरीके से आपको लगा देना है। तो ऐसे लगा दिया। उसके बाद ऐसे कंटिन्यू का ऑप्शन है, आप कंटिन्यू इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद इस तरीके से प्रॉपर्टी वेरीफाई हो जाएगी। यहाँ से ओनरशिप ऑटोमेटिकली वेरीफाई हो चुकी है। गो टू प्रॉपर्टी का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद होम पेज इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाता है। और साथ ही यहाँ से आपको थ्री डॉट का ऑप्शन मिल जाता है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे Sitmap का ऑप्शन है, आप सबसे पहले Sitmap क्रिएट करोगे। Sitmap क्रिएट करना बहुत सिंपल है, उसके लिए आपको यहाँ पर जाना है। यहाँ से ऐड न्यू एक टैब में ओपन करके दिखा देता हूँ। ऐसे Sitmap XML आप ऐसे टाइप करोगे, ऐसे Sitmap इस तरीके से, नहीं तो Sitmap जनरेटर भी आप ऐसे टाइप करोगे। तो यहाँ से मैं इस पर क्लिक करूँगा तो उसके बाद XML Sitmap की वेबसाइट ओपन होकर आ जाएगी। इसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद इस तरीके से सिंपल थोड़ा सा लोड होगा। जो भी आपकी blog की यूआरएल है वो आपको पर पेस्ट कर देनी है। स्टार्ट का ऑप्शन है, आप स्टार्ट इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे इनवैलिड बता रहे हैं, तो फिर से हम ऐसे blog की यूआरएल इसे हटाकर यहाँ से जो पहली वाली यूआरएल थी ये हम ऐसे पेस्ट कर कर ऐसे स्टार्ट का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस तरीके से आ जाएगा। तो यहाँ से देख सकते हो यहाँ से हो रहा है थोड़ा सा लोड। उसके बाद आपको थोड़ा सा लोड होने देना है, ऑटोमेटिकली ये सारी प्रोसेस कंप्लीटली हो जाएगी। तो यहाँ से कंप्लीटली लोड हो चुका है, कंप्लीटली लिखा आ रहा है और आपका blog भी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाएंगे। तो यहाँ से क्लोज का ऑप्शन है, आप क्लोज करोगे आपका Sitmap ऐसे क्रिएट हो चुका है। अभी आपको क्या करना है, यहाँ से Sitmap XML आपको यहाँ पर क्रिएट करना है। तो यहाँ से आप जाओगे सबसे पहले Sitmap वाले ऑप्शन पर, तो इसे मैं सबसे पहले क्लोज करता हूँ। देन यहाँ से मैं बैक आकर आपको दिखा देता हूँ। अब आपको आना है sarch console पर। उसके बाद यहाँ से देख सकते हो थ्री डॉट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे और उसके बाद Sitmap का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे। उसके बाद ऐसे Sitmap डालने का ऑप्शन है, तो आपकी यूआरएल ऑटोमेटिकली ऐसे दिख जाएगी, सिर्फ आपको Sitmap ऐसे डाल देना है। तो यहाँ से Sitmap किस तरीके से डालना है मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके से Sitmap डॉट XML इस तरीके से आपको टाइप करना है। देन सबमिट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से देख सकते हो सक्सेसफुली Sitmap add हो चुका है। ओके गो इट का ऑप्शन है, यहाँ से देख सकते हो अभी रिफ्रेश के लिए बता रहा है और ये ले नहीं रहा। तो थोड़ी देर बाद आपको आना है इसी पेज पर और देन आपको एक बार यहाँ पर ये पेज रिफ्रेश कर लेना है, आपका Sitmap ऑटोमेटिकली ऐसे ऐड हो जाएगा। अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो फिर से आपको यहाँ पर आना है, देन आपको यहाँ पर Sitmap लिख देना है, जैसे कि Sitmap इस तरीके से, देन XML इस तरीके से, डॉट XML इस तरीके से आपको लिख देना है। उसके बाद सबमिट का ऑप्शन है, आप सबमिट इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ से देख सकते हो फिर से ऐसे ओके गो इट का ऑप्शन है, यहाँ से देख सकते हो सक्सेस लिखा आ रहा है, क्योंकि पहले हमने ऐसे Sitmaps लिखा आ रहा था, ऐसे देख सकते हो थोड़ी सी गलती हो चुकी थी, Sitmaps लिखा आ रहा था। Sitmap इतना ही आपको टाइप करना है, देन XML आपको इस तरीके से टाइप करना है। जैसे यस आया था इसलिए ए इस तरीके से आया था। अभी हमने एक ही URL ऐसे आपको दिखाई दे रही है क्योंकि हमने एक ही पोस्ट डाली है। ऑटोमेटिकली सारे के सारे पोस्ट आपके गूगल में इंडेक्स हो जाएंगे। उसके बाद Sitmap की मदद से ऑटोमेटिकली इंडेक्स हो जाती है और आपकी पोस्ट गूगल में शो होती है और आपके पोस्ट पर व्यूज़ आना शुरू हो जाता है। तो हमारे यहाँ पर ये भी काम हो चुका है। हमने ऐसे blog ऐसे क्रिएट किया था, उसके बाद ऐसे उसका Sitmap और Google sarch console का भी अकाउंट क्रिएट कर लिया है, उसके बाद उसे सबमिट भी कर लिया है, जिससे कि ऑर्गेनिक ट्रैफिक आना शुरू हो जाएगा। अभी Blogger पर आते हैं। Blogger पर आने के बाद ऐसे होम पेज पर मैं जाकर आपको दिखा देता हूँ। हमारी एक पोस्ट अभी दिखाई दे रही है, इसे हमें देखना है तो थ्री डॉट का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे। व्यू पोस्ट का ऑप्शन है, हम इस पर क्लिक करेंगे, हमारी पोस्ट इस तरीके से आपको देखने के लिए मिल जाएगी। यहाँ से देख सकते हो इस तरीके से हमारी पोस्ट है और बाकी इंफॉर्मेशन आपको देखने के लिए ऐसे मिल जाएगी। और ये जो टेम्पलेट है बहुत ही अच्छा और प्रीमियम टेम्पलेट है। अगर आपको ये फ्री में चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, नहीं तो INSTAGRAM पर मुझे कॉन्टैक्ट कर सकते हो। INSTAGRAM आई आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। बाकी हमारी सारी प्रोसेस कंप्लीट हो चुकी है, हमारी एक साइट ऐसे कंप्लीट हो चुकी है ऐसे बनाकर। ऐसे सिर्फ अब हमें पोस्ट डालना है। पोस्ट डालने के बाद यहाँ से अच्छे से seo कर कर यहाँ से ऑर्गेनिक व्यूज़ आना शुरू हो जाएगा। उसके बाद हम यहाँ से एडसेंस के लिए अप्लाई करेंगे, अप्रूवल मिलने के बाद हमारी यहाँ से वेबसाइट से इनकम होना शुरू हो जाएगी।
जैसे अब बात करते हैं ऐसे blog पोस्ट डॉट कॉम हमारे इस तरीके से आ जाता है। अगर हम अपनी यूआरएल की बात करें तो यहाँ से हम यूआरएल ओपन करते हैं तो यहाँ से ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम इस तरीके से लिखा आ रहा है। अगर हमें इसे हटाना है तो किस तरीके से हटा पाएंगे, तो बहुत ही सिंपल बात है। यहाँ से आपको सबसे पहले एक कस्टम डोमेन बाय करना पड़ेगा। कोई भी डोमेन बाय कर कर आप अपने Blogger से कनेक्ट कर सकते हो। उसके बाद ऐसे ब्लॉग पोस्ट डॉट कॉम इस तरीके से जो भी है ये हटकर आपका डोमेन ऐसे आ जाएगा डायरेक्टली डॉट इन डॉट कॉम इस तरीके से जो भी आपने डोमेन बाय किया है आप इस तरीके से इसे हटा सकते हो। अगर उसकी प्रोसेस देखनी है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, आप वहाँ से जाकर देख सकते हो। बाकी यहाँ पर ज़्यादा प्रोसेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ती, आपका काम ऐसे हो चुका है कंप्लीट। अब आप ऐसे सिर्फ पोस्ट डाल सकते हो। पोस्ट डालने के बाद आपके पोस्ट पर व्यूज़ आएंगे और व्यूज़ आने के बाद थोड़े से और पोस्ट डालने के बाद एडसेंस के लिए अप्लाई करना है। उसके बाद अप्रूवल मिलने के बाद आपकी इनकम शुरू हो जाएगी। और एक काम आपको करना है, अगर आपके पोस्ट पर कितने व्यूज़ आते हैं, कित कहाँ से ट्रॉपिक आते हैं, सारा आपको कैलकुलेट करना है। तो आप ऐसे गूगल एनालिटिक्स का भी अकाउंट क्रिएट कर सकते हो। Blogger के लिए यार रिकमेंड नहीं करूँगा, इतनी भी ऐसे यानी कि कोई भी ज़रूरत नहीं पड़ती। आपका सारा का सारा टॉपिक देखना है तो आप ऐसे जाओगे, उसके बाद स्टेट का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करोगे, उसके बाद सारा का सारा टॉपिक आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल जाते हैं। तो इस तरीके से Blogger पर आपको एनालिटिक्स की भी ज़्यादा ज़रूरत नहीं पड़ती। इस तरीके से कंप्लीटली प्रोसेस है। मैंने आपको इस वीडियो में एक blog का अकाउंट बनाकर उस पर पोस्ट डालना और साथ ही Google search console में ऐड करना, Sitmap क्रिएट करना, साथ ही कैसे डोमेन आपको यहाँ पर सिलेक्ट करना है, कैसे आपको property क्रिएट करनी है, सारी इंफॉर्मेशन देने की कोशिश की है। और भी बहुत सारे वीडियो आने वाले कि किस तरीके से आप यहाँ से कस्टम डोमेन बाय करोगे, कोई भी मोबाइल से कैसे कस्टम डोमेन बाय करते हैं और कैसे लिंक करते हैं, उस पर भी वीडियो आ जाएंगे। और बाकी की जो एनालिटिक्स का अकाउंट क्रिएट करना, लिंक करना, उस पर भी वीडियो आ जाएंगे। तो इस तरीके से Blogger पर जितनी भी शुरुआत करने के लिए ज़रूरत पड़ती है और जितनी भी इंफॉर्मेशन आपको चाहिए वो मैंने आपको इस वीडियो में देने की कोशिश की है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। अगर कोई भी प्रॉब्लम आ जाती है तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, उसका रिप्लाई मैं आपको जरूर देने की कोशिश करूँगा। चलिए वीडियो अगर, अगर आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं इस इंटरेस्टिंग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।